नमस्कार दोस्तों, लल्लू जी की रसोई में आपका स्वागत करता हूँ। आज आपके लाया हूँ bread pizza. तो मैं bread pizza बहुत ही सिंपल बनाने वाला हूँ और कुछ अलग तरीके से बनाने वाला हूँ। तो चलते हैं हम पिज़्ज़ा बनाने के लिए। तो bread pizza बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है एक बाउल और इस बाउल में मैं ऐड करूँगा कुछ कच्चियाँ सब्जी। जैसे कि मैंने यहाँ पर टमाटर लिया है, शिमला मिर्च लिया है और प्याज लिया है। ये सब एक एक है और इनको मैं चॉप करके ऐड कर दूँगा। और इसके बाद मैं यहाँ पर लूँगा हरी चटनी। तो यहाँ पर आप ले सकते हैं पुदीना की चटनी, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक चम्मच यहाँ पर ऐड कर दिया हूँ। और इसके बाद मैं ऐड करूँगा टमाटो केचप। तो हरी चटनी और टमाटो केचप का स्वाद बहुत ही अच्छा लगेगा। और इसके बाद हम यहाँ पर डाल देते हैं चीज़। ये थोड़ा सा मैं चीज़ ऐड करूँगा क्योंकि मैंने यहाँ पर चीज़ ऐड किया है, थोड़ा सब्जियों को एकदम जोड़ करके ये रखेगा। तो इसको अच्छे से हम क्या करेंगे, मिक्स कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे क्या हो गए हैं, सब्जियाँ अच्छे से मिक्स हो गई हैं। और अब हम चलते हैं यहाँ पर ब्रेड के लिए। देखिए बहुत अच्छी बनके तैयार हो गई है। तो ब्रेड में आते हैं। तो ब्रेड के लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ी से प्लेट लिया है और मैं यहाँ पर दो ब्रेड लूँगा। एकदम ताज़ी वाली ये ब्रेड है दोस्तों। और ब्रेड लेने के बाद अब हम क्या करेंगे, ब्रेड में यहाँ पर ऐड करेंगे जो हमने बनाए थे ना फिलिंग, वो हम इसको ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे, ब्रेड में अच्छे से लगा देंगे। तो जितना अच्छा हम यहाँ पर लगाएंगे उतना अच्छा स्वाद आएगा जब हम खाएंगे तब। तो अच्छे से लगाइएगा। दोस्तों यहाँ पर हमारा क्या है, एकदम अच्छी से फिलिंग हो चुकी है ब्रेड में। अब हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं टेस्ट के अनुसार यहाँ पर ब्लैक पेपर थोड़ा हल्का सा। और उसके बाद यहाँ पर हम ऐड कर देंगे पिज़्ज़ा की जान, जिसको बोलते हैं पिज़्ज़ा सीजनिंग, ऐड कर दिए हैं। और यहाँ पर हम हल्का सा क्या करेंगे, टेस्ट के अनुसार ऐड करते हैं नमक। नमक ऐड करने के बाद इसके बाद हम क्या करेंगे, चीज़ ऐड कर देंगे, क्योंकि हम क्या बना रहे हैं, bread pizza. और पिज़्ज़ा में अगर चीज़ ना मिलाए तो क्या फ़ायदा। तो चीज़ अगर ऐड करेंगे तभी पिज़्ज़ा खाने में मज़ा आती है। तो यहाँ पर आप जितना पसंद करते हो चीज़, उसी के हिसाब से यहाँ पर ऐड कर दीजिएगा।
देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं क्या क्या चीज़ को एकदम से ऐड कर दिया हूँ और अब हम चलते हैं यहाँ पर इसको थोड़ा सा रोस्ट करने के लिए। तो मैंने लिया है यहाँ पर एक तवा लिया है और फिर तवा में हम यहाँ पर क्या करेंगे, मक्खन यहाँ पर ऐड कर देंगे। मतलब मक्खन थोड़ा सा ऐड करूँगा और फिर उसके बाद इन जो ब्रेड मैंने सजाया है अच्छे से, इनको मैं ऐड कर दूँगा। और ऐड करने के बाद मैं इनको क्या करता हूँ, रख देता हूँ दो से तीन मिनट के लिए ढक करके, ताकि चीज़ एकदम थोड़ी सी पिघलने लगे। तो पाँच मिनट होने के बाद मैं क्या करता हूँ, कैफ को निकाल लेता हूँ। तो दोस्तों देखिए, एकदम चीज़ पिघल गई है। देखिए बहुत ही अच्छे एकदम से पिघल गई है। और अब हम क्या करते हैं, bread pizza को बाहर निकाल लेते हैं सर्व करने के लिए। तो दोस्तों ये देखिए, बहुत ही एकदम टेस्टी लाजवाब bread pizza तैयार हो चुका है और ये खाइए बहुत ही मस्त तरीके से। तो bread pizza का video आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगे तो video को लाइक kariyega और चैनल को सब्सक्राइब kariyega। मिलते हैं नेक्स्ट video में।